चीन जिस तरह से बाकी देशों को कब जाने की कोशिशे कर रहा है। उससे लगता है कि एक दिन ऐसा आएगा जब चीन अखेला एक तरफ खड़ा होगा और पूरी दुनिया दूसरी तरह। चीन ना जाने एक साथ कितने देशों पर निशाना साथ रहा है। औस्ट्रेलिया, अमेरिका, ताइवान, जापान, भारत और तो और अब म्यामार ने चीन से त्रस्थ होकर अपनी आवाज बुलंग की है और दुनिया से मदद मांगी है। रूस के एक सरकारी चानल को दिये इंटिव्यों में म्यामार आर्मी चीफ जेनरल मिन आंग लाइंग ने कहा कि उनकी धरते पर जो आतंकी समों सक्रिय हैं उनके पीछे मजबूत ताकते मौजूद है। जेनरल ने जिन मजबूत ताकतों का जिक्र किया है उन्हें चीन से जोड कर देखा जा रहा है। को हथियार देता है। प्रवक्ता ने बताया कि चीन चाहता है कि म्यामार इसके बेल्ट एंड रोड प्रॉजेक्ट की कई परियोजनाओं को मंजूर करे। और इसी के लिए दबाव बनाने के लिए वो म्यामार में आक्टे बातंकी समोहों को हथियार सप्लाइब करता है। इतने पुक्ता तोर पर जो मिन्टुन चीन पर यारोप इसलिए लगा पा रहे हैं क्यूंकि उनके मुताबिक म्यामार में सक्री आतंकी संगचन सुरप्शबलों पर हमला करने के लिए चीन के बने हथियारों का ही इस्तिमाल करते हैं। दुनिया से मदद मांग रहा है। वहीं चीन ने इन आरोपों को हमेशा खारिज किया है। झाल इन जिए अधिया खारिफ शारिए Kyle